जय हिंद, जय Bharat and welcome to DEF Talks. This is Aadi Achint. बड़ी अमेजिंग सी न्यूज आ रही है, एक कंट्री जिसको बेसिकली अभी कू कू होके बाहर निकला है, रिजीम चेंज होके बाहर निकला है वो, लेकिन उसको अभी सब कुछ दिख रहा है, सिर्फ एक ही चीज दिखती है कि भाई किस तरह मैं पाकिस्तान से एम्यूनिशन ले लूं। भाई ये एक बड़ी बीमारी है इन कंट्रीज के अंदर कि भाई बा, बाकी खाने पीने का पता नहीं, लेकिन हथियार हम हमेशा अपने पास होने चाहिए। चलिए देखें ये है क्या चक्कर और पाकिस्तान से बीच में एम्यूनिशन क्यों ले रहा है, क्या एक्सपेक्ट कर रहा है बांग्लादेश की, ये कोई नॉर्मल परचेजेस हैं कि क्या है। सबसे पहले जो न्यूज आई कि जो इंटरिम गवर्नमेंट है, जैसी शेख हसीना वहां से निकली, उसके एक ही एक दो दिन के अंदर ही चालीस हजार आर्टिलरी शेल्स, दो हजार टैंक एम्यूनिशन, चालीस टन आरडीएक्स वैक्स फॉर्म में and two thousand nine hundred high intensity projectiles Pakistan से इन्होंने ये इन्होंने करा है। ये बेसिकली अगर आप आर्टिलरी शेल्स की देखें तो ये कम से कम नहीं तो ढाई सौ से तीन सौ परसेंट इंक्रीज है, क्योंकि ये बारह हजार के करीब में शेल्स नॉर्मली ऑर्डर करते हैं। टैंक एम्यूनिशन मेरे को पता ही है कि काफी टाइम तक इनके टी फिफ्टी नाइन टैंक्स जो है उनकी जो गन है उसके एम्यूनिशन ये पीओएफ से, पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री से बहुत टाइम से मंगा रहे हैं। एज ए मैटर फैक्ट ये एम्यूनिशन के साथ इनके बहुत प्रॉब्लम भी हो रहे हैं, तो आगे जाके मैं आपको सब बताऊंगा। लेकिन ढाई सौ परसेंट इंक्रीज जो ये अभी इन लोगों ने करा है एंड जिस तरह की चीजें मंगाई है, RDX explosive is something which is very very interesting. कहां पर यूज करने वाले हैं, किस तरफ यूज करने वाले हैं, इसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। बेसिकली पाकिस्तान की एक्सपोर्ट जो डिवीजन है, पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की, जो उसका फैक्ट्री बोर्ड है, उसकी तरफ से ये उसको ये ऑर्डर दिया जाएगा एंड कहीं ना कहीं वहां से ये सप्लाईज की जाएंगी और सितंबर के महीने के अंदर ये सप्लाई शुरू हो जाएंगी। नाउ देखिए, पाकिस्तान इस टाइम पे एक एम्यूनिशन हब बन के बैठा हुआ है, क्योंकि जितने भी पाकिस्तान के अंदर पैसे आ रहे हैं पिछले एक दो साल के अंदर, वो आ रहे हैं पाकिस्तान के अंदर ये वॉर वॉर जो जितनी भी चल रही है उसके अंदर एम्यूनिशन बेच के। ये लोग यूक्रेन को 2021 से बेच रहे हैं, अक्टूबर से जब मैंने रिपोर्ट किया था उस टाइम पे, एंड उसके बाद इसराइल की तरफ भी पाकिस्तान के एम्यूनिशन कई चीजें जा रही हैं। पाकिस्तानी नहीं मानेंगे, इसराइली भी नहीं मानेंगे, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ ये बेच रहे हैं। होता क्या है कि साहब ये अमेरिकन को बेचते हैं या यूरोपियन पावर्स को बेचते हैं, किसको भी बेचते हैं, उसके बाद वहां से वो रीडायरेक्ट होके जाता है। जैसे इंडियन एम्यूनिशन भी आपने देखा ही है, चेक चेक रिपब्लिक की तरफ से रीडायरेक्ट होके यूक्रेन की तरफ चले गया था। तो पाकिस्तान का ये टाइम पे है कि भैया जो भी बिक रहा है बेच लो फटाफट, ये कर लो वो कर लो, ठीक है, थोड़े बहुत बना लो अपने डॉलर डूलर और देख लो कितना कर सकते हो। बांग्लादेश के पास देखिए काफी सारा कैलिबर है जो you know large calibre artillery उन्होंने खरीदी है, वो चाइना से खरीदी है। जैसे मैं आपको बता रहा था उसके कंपैटिबल में पाकिस्तानी एम्यूनिशन 155 की और 122 की या 125 की वो उसमें यूज होती है। टैंक्स में भी टी फिफ्टी नाइन टैंक्स जो चाइनीज ने दे रखे हैं उसमें भी पाकिस्तानी एम्यूनिशन यूज होती है। एंड कहीं ना कहीं ये बेसिकली आपको बताइए कि करीब करीब अबाउट फिफ्टी टू सिक्सटी से ज्यादा percent, actually sixty to seventy percent Bangladesh की जो आर्मी और एयरफोर्स है उसका सामान चाइना से ही आता है। तो काफी हद हद तक इनका कहीं ना कहीं चाइना के साथ relationship about the about the military काफी हद तक है।
ये सिचुएशन कैसे आगे जाएगा, क्योंकि जिस तरह से अमेरिकन वहां घुसे हुए हैं, अमेरिकन तो बोलेंगे भैया हम तो चाइनीज वाला तुम्हारे को लेने नहीं देंगे। ये बेसिकली मेरे हिसाब से लास्ट शॉट होगा। कहीं ना कहीं बांग्लादेश ने बोला होगा यार हमारे पास बिल्कुल भी नहीं है, हमको एक दो तो मंगा, कुछ तो मंगाने दो, नहीं तो पंगे हो जाएंगे हमारे, कोई घुस घास गया तो हमारी परेशानी हो जाएगी। ये लोग क्यों मंगा रहे हैं ये चीज? क्योंकि देखिए ऐसा है, इनको अगर आप बोलें कि भाई ये लोग बोलते हैं कि कई कई लोग बोलते हैं कि भाई म्यांमार से झगड़ा होने वाला है, कई लोग बोलते हैं भारत के साथ झगड़ा होने वाला है। नाउ अगर I don't know what they are expecting, but अगर ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि म्यांमार से है तो चालीस हजार शेल्स तो ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन अगर ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि चालीस हजार, पचास हजार, साठ हजार शेल के साथ ये लोग भारत से लड़ लेंगे, they have another thing coming. क्योंकि जिस तरह से एमुनिशन फायर हो रही है यूक्रेन के अंदर, आपको ये दिखता है कि सात से आठ हजार, दस हजार राउंड पर दिन जाते हैं। तो ये अगर चालीस, पचास, साठ हजार इनके पास राउंड हैं तो ये छह से आठ या दस दिन की मैक्सिमम वॉर लड़ सकते हैं, उसके आगे इनके पास कैपेसिटी नहीं होगी। और वो भी देखिए वो वो है कि जब भारत कुछ काउंटर अटैक नहीं कर रहा होगा, क्योंकि वहां से अगर कुछ भी आर्टिलरी आएगा, यहाँ से काउंटर बैटरी फायर के अंदर उनकी पूरी आर्टिलरी को उड़ाने के हमारे पास बहुत अच्छी कैपेबिलिटी है, उसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट ये you know ये एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं, ये बड़ी इंटरेस्टिंग सा एक सवाल है, क्योंकि या तो ये बेसिकली अपने आप ये लास्ट शॉट बेसिकली ले रहे हैं जो चाइनीज इक्विपमेंट है उसका बिफोर ये जो अमेरिकन की पूरी गोदी में जाके बैठने से, या फिर इनको कोई ट्रबल एक्सपेक्ट दिख रही है कि कहीं कहीं ना कहीं इधर म्यांमार की तरफ से या इस तरफ भारत की तरफ से कुछ ना कुछ होता हुआ इनको दिखता है। अमेरिकन फिर से एक बारी पाकिस्तान को एक और ग्राहक ला के देते हैं जिसमें पाकिस्तानी एम्यूनिशन बिकती है और पाकिस्तान के you know bank account के अंदर पैसे पूसे चले जाते हैं। ना पाकिस्तानी एम्यूनिशन बड़ी नास्टी है वैसे, एज ए मैटर फैक्ट पिछले एक दो महीने तीन महीने पहले ये लोग टैंक फायरिंग एक्सरसाइज कर रहे थे जिसके अंदर each tank had to fire sixty rounds, and वो सिक्सटी राउंड्स तो फायर करे नहीं करे, लेकिन तीस राउंड के बाद वो टैंक के बैरल्स लूज हो रहे थे और कहीं ना कहीं एक दो एक्सप्लोजन्स भी हुए थे। जब बांग्लादेशी ने चाइनीज को बुलाया, बोला भैया ये क्या हो रहा है, ये जरा अपने टैंक टूंक आके देखो, तो चाइनीज ने पूछा भैया आप एम्यूनिशन कहाँ से लेते हो? उन्होंने बोला जी पाकिस्तान से लेते हैं। तो चाइनीज ने बड़ा एक क्लियरली इनको बोला कि साहब ऐसा है, प्रॉब्लम वही है कि आपके पास पाकिस्तानी एम्यूनिशन है जो डिफेक्टिव है। तो ये डिफेक्टिव एम्यूनिशन फिर से ले रहे हैं और यहाँ पर इसका डबल क्रॉस करने के लिए अगर आप इसको चेक करना चाहें तो यूक्रेन के अंदर भी काफी इंसिडेंट्स हैं जहां पर पाकिस्तानी एम्यूनिशन यूज हो रही है और कहीं ना कहीं वो फट जाती है बैरल के अंदर और कहीं ना कहीं काफी इंजरीज भी यूक्रेनियंस को हुई हैं। पाकिस्तान देखिए ऐसा है, पाकिस्तान एक अपॉर्चुनिस्ट कंट्री है, उसको हमेशा जब भी कोई भारत के नेबरहुड के अंदर कुछ ऐसा दिखता है, एक अपॉर्चुनिटी दिखती है कि भाई भारत का कुछ ना कुछ यहाँ पर घाटा हुआ हो या कुछ हुआ हो, वो आके खड़ा हो जाता है। ये चीज हमने देखी थी मालदीव्स के अंदर, जहां पर Pakistani ministers, Pakistani defence ministers, Pakistani ये, पाकिस्तानी वो, काफी हद तक उनकी तरफ से स्टेटमेंट्स आने शुरू हो गए, हम मालदीव्स के साथ खड़े हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। ये चीज हमने देखी थी अफगानिस्तान में, all will be all right. ISI के हमारे चीफ जो उस टाइम पे बड़ा चाय चू पीने गए थे, आज बेचारे जेल में बैठे हैं, कोई बात नहीं, ऐसी ऐसे पाकिस्तान में ऐसे ऐसे ही जो बोलते हैं ना किस्मत बदलती है लोगों की। तो कहीं ना कहीं ये चीज पाकिस्तान की एक आदत है कि जहां पर भी एक कोई भारत के आसपास कोई भारत के लेते हुए कोई क्राइसिस हो तो उसके अंदर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इंटरफेरेंस करने की कोशिश वो जरूर करता है। और ये वही पाकिस्तान है जिसके पास अपने आप खाने को पैसे नहीं है, ये वही बांग्लादेश है जिसके पास हमारे को 1.8 बिलियन डॉलर्स देने को नहीं है, ये वही पाकिस्तान है जिसके खुद अभी 130, 150, 200 के करीब सोल्जर्स बलोचिस्तान में ठुक गए हैं एंड खुद बेसिकली एक इंटरनल वॉर से लड़ रहे हैं। ये वही बांग्लादेश है जहां पर जिसको पता नहीं है कौन गवर्नमेंट चला रहा है, कभी जमात बोलते हैं, कभी बीएनपी बोलते हैं, कभी यूनुस बोलता है। ये वही कंट्रीज हैं जो एक टाइम पे एक साथ थी, इनका एक ही डीएनए है। और आपको पता ही होगा कि भाई पाकिस्तान भी अपना एक वहां पर बीज, बहुत बड़ा बीज वहां पर छोड़ के गया था, तो बेवकूफी की हद पाकिस्तानी सीड के अंदर होती है, तो वो तो अब है ही है उसके अंदर, उसका तो कोई डाउट कर ही नहीं सकते आप। चक्कर ये है कि भाई बांग्लादेश अगर कोई बेवकूफी इस तरफ करता है तो basically Bangladesh will be kissing itself goodbye. ये चीज तो बांग्लादेशियों को बड़ी बड़ी क्लियरली समझ में आनी चाहिए। तो बड़ा इंटरेस्टिंग सा है कि इन्होंने एकदम से एमुनिशन ऑर्डर करी, जैसी शेख हसीना निकली, इनको ऑब्वियसली कुछ तो एक्सपेक्टेंसी है कि भारत की तरफ से या मोस्टली भारत की तरफ से कुछ ना कुछ एक्शन होगा, एंड उस एक्शन को कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिटिगेट करने के लिए इन्होंने एमुनिशन ऑलरेडी मंगा के रखी है। देखते हैं गेम आगे कैसे जाती है, क्योंकि भारत किस तरह से गेम खेलेगा, भारत क्या मिलिट्री एक्शन लेगा कि नहीं लेगा, ये तो ओपन बुक स्टोरी है, देखेंगे, क्योंकि इस टाइम पे वेदर नहीं है, वेदर ओनली नवंबर दिसंबर में कुछ होगा तो उस टाइम पे हमको थोड़ा ट्रैक रख के देखना पड़ेगा भाई सिचुएशन किस तरफ जा रही है। भारत हिंदुओं के हित में आवाज अपनी उठा रहा है। उस दिन जो बाइडेन को भी थोड़ा सा एम्बेरस कर दिया था भारत ने about putting the joint statement and everything, जिसके बारे में मैंने कल सुबह कवर कवर भी किया था। तो ये गेम तो चलती रहेगी, देखेंगे, इसको ट्रैक में रखेंगे। एंड आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा ये वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, and most importantly share this with your friends and families. आप लोग इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं यूजिंग द क्यूआर कोड या फिर PayPal या फिर सुपर स्टिकर सुपर चैट्स। मैं आपके साथ एक और वीडियो शेयर करूंगा अभी थोड़ी देर के अंदर, एक दो तीन घंटे के बाद, जहां पर मैं अमेरिका और चाइना की एक हिडन रिलेशनशिप के बारे में आपके साथ एक्सपोज करूंगा। और शाम को जाके मैं आज वापस जा रहा हूं तो ट्रैवल कर रहा हूं, शाम को करीब पाँच साढ़े पाँच छह बजे के करीब में मैं आपके साथ थोड़ी देर के लिए लाइव में जरूर जुड़ूंगा। उसके बाद रात को हम बात करेंगे सैवियो रॉड्रिगेज साहब से, जो हमको भारत के अंदर जो इतना रैम्पेंट क्रिश्चियन कन्वर्जन हो रहा है उसके बारे में हमको समझाएंगे। जय हिंद, जय भारत।